जैश्री रादेकरिष्णा आज ही कलास में हम सिखेंगे कि लाल किताब में सोय हुआ घर क्या होता है लाल किताब की अनुसार रहे कुंजली के घर में कोई ग्रह नहीं है और वह खाली है और उस पर किसी अन्य ग्रह की दृष्टी भी नहीं है तो उसे सोया हुआ घर माना जाता है मीस जिस घर में कोई ग्रह नहीं होता और उसके उपर किसी दुसरे ग्रह की दिश्टी नहीं होती तो ऐसे घर को सोया हुआ घर माना जाता है और सोया हुआ घर तब तक खुझ से संबंदित कोई परभाव परदान नहीं करता जब तक इसे कुछ उपायो द्वारा जागरित नहीं किया जाता अर्थे घर को जगाने के लिए अलग-अलग तरीके होते हैं जिसकी चर्चा हम नेस्ट वीडियो में करेंगे